नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस चैनल पे। दोस्तों group d 2019, जी हाँ दोस्तों, फॉर्म फिल करने की डेट स्टार्ट हो चुकी है। आप में से कई लोगों ने फॉर्म फिल कर दिया होगा, जिन लोगों ने नहीं किया है दोस्तों उनके लिए मैं बताऊंगा कौन सा जोन आपके लिए सेफ रहेगा, कौन सा जोन डेंजर जोन है, किस जोन में आपको मतलब ये मान के चलिए पांच जोन ऐसे हैं जिनमें आपको भूल कर भी फॉर्म नहीं लगाना है। जी हाँ दोस्तों, डिटेल वाइज बताऊंगा आपको। यहाँ पे ये देखिए सारे के सारे ये पांच जोन है दोस्तों, कोलकाता, गुवाहाटी, पटना, रांची, भोपाल। इन जोन में से आप भूल के भी मत लगाइए, क्योंकि group d 2018 की जो वैकेंसीज अभी जिसका रिजल्ट आ चुका है उसकी कट ऑफ आप देख सकते हो। कोलकाता रीजन की 80 कट ऑफ गई थी जनरल की, ओबीसी की बात करूँ 71, एससी की 71 और एसटी की 55। तो जी हाँ दोस्तों, कोलकाता से अगर आप सोच रहे हो फॉर्म फिल करने के लिए तो दोस्तों ऐसा मत कीजिए, गुवाहाटी से भी मत कीजिए, पटना से भी नहीं दोस्तों। मतलब कि 75 से 80 के बीच में यहाँ पे जनरल की कट ऑफ है। भोपाल, रांची, पटना, गुवाहाटी, कोलकाता की मैं बात करूँ 75 से नीचे आया ही नहीं आंकड़ा। अगर बात करूँ जनरल कैटेगरी का, ओबीसी में भी मतलब 70 से अबाउ ही रहा है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये मान के चलिए कोलकाता, गुवाहाटी, पटना और रांची, भोपाल से भरने का कोई मेन मकसद नहीं है आपका। मतलब ये मान के चलिए अगर आप टैलेंटेड हो, आप निकाल सकते हो, सीधी सी बात है, निकाल सकते हो तो आप 2018 का ही निकाल देते। तो कहीं ना कहीं ये मान के चलिए इन जोन में आप नहीं भरोगे तो सबसे ज़्यादा फ़ायदे में रहोगे। इन जोन में कट ऑफ हाई रहेगी, कंफर्म रहेगी, ये मान के चलिए आप। वहीं दोस्तों अभी मैं आपको बताऊँ बताऊंगा कि ये मतलब पांच ऐसे कौन से जोन है जिनमें भरना इस बार बिल्कुल सेफ रहेगा, सिलेक्शन हो सकता है। अगर आप पिछले वाली वैकेंसी में 2018 में 4-5 नंबरों से रहे हो तो चांस बनते हैं इस बार। इन पांच जोन में आप फॉर्म फिल कीजिए, फुल चांसेस है आपका सिलेक्शन श्योर होगा ही होगा, 101%। क्योंकि दोस्तों पिछली बार जो वैकेंसीज थी, मतलब नंबर ऑफ जो मतलब नंबर ऑफ पोस्ट थी वो बहुत ज़्यादा थी, लेकिन फिर भी कट ऑफ कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा निकल गई थी। आप सभी लोगों ने देखा भी होगा नॉर्मलाइजेशन कैसे क्या हुआ था, सारा सब कुछ डिटेल वाइज आपको पता होगा, उसके बारे में बात नहीं करूँगा मैं। लेकिन ये मान के चलिए दोस्तों इस बार भी वही मेथड अपनाने वाला है रेलवे। तो कहीं ना कहीं दोस्तों आप ही को मेहनत करनी पड़ेगी अभी इस बार। लेकिन हाँ, ये मान के चलिए अगर आप बेंगलोर जोन, सिकंदराबाद या बिलासपुर, चेन्नई, अहमदाबाद, तो ये दोस्तों पहली बात तो आपको मैं डिटेल में बता देता हूँ। इस दोस्तों देखिए, जिस जोन में आपको या जिस रीजन में आपको सबसे ज़्यादा पोस्ट दिखाई दे रही है उस रीजन को पकड़िए आप। ये मत सोचिए कि उसमें एप्लीकेंट ज़्यादा आएंगे, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमने 2018 में पूरा एक्सपीरियंस ले चुके हैं हम, हमें पता है किस जोन में अभी कट ऑफ रकम रहेगी। तो ये मान के चलिए दोस्तों, आप रीजन देखिए लिस्ट में जाके 2019 की पोस्ट कितनी पोस्ट है किस रीजन में सबसे ज़्यादा जो रीजन दिखे आपको उस पर आप भर दीजिए बिना कोई सोचे समझे। ये मत सोचिए कि इस रीजन में बहुत सारे पोस्ट मतलब एप्लीकेंट आ चुके हैं या कुछ और हो चुका है। बस आप सीधे से उस रीजन को सिलेक्ट कीजिए और भर दीजिए, क्योंकि उसी में आपको कम कट ऑफ देखने को मिलेगी, कंफर्म है आप।
बेंगलोर रीजन, सिकंदराबाद, बिलासपुर, चेन्नई, अहमदाबाद, ये जिस रीजन में आते हैं, जिस जो भी जोन, आप उस रीजन को सिलेक्ट कीजिए, कंफर्म आपका सिलेक्शन श्योर है। क्योंकि ये देख सकते हो दोस्तों आप, जनरल चलो अपवाद हो गया, सत्तर के आसपास मोस्टली गई थी बेंगलोर, एक सिक्सटी टू जनरल गई थी यहाँ पे। लेकिन एस सी एस टी बात करूँ या ओ बी सी की बात करूँ, पचास के आसपास सिलेक्शन हो चुके थे, साठ पैंसठ के आसपास सिलेक्शन ओ बी सी के भी, और एस सी एस टी हमेशा से कम जाती है, तो यहाँ पे भी देख सकते हो मतलब पचास के आसपास सिलेक्शन हुआ है। अगर मैं बात करूँ बेंगलोर रीजन की, तो दोस्तों अभी मेरा मेन मकसद इस वीडियो को बनाने का आपको सभी को अवेयर करना, कंपेयर करना दो हज़ार अट्ठारह की ग्रुप डी कट ऑफ से, और साथ ही साथ ये बताना आपको कि जिस जोन में या जिस रीजन में पोस्ट सबसे ज़्यादा है उस वहाँ पे अप्लाई करो, सेफ रहोगे, ये मान के चलिए हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन पक्का है आपका। तो वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे कि इस एग्जाम से रिलेटेड सारी सारी न्यूज़ नोटिफिकेशन तथा समय समय पर current affairs, GK, most important questions, NTPC, JES और भी ग्रुप डी 2019 के रिलेटेड सारे के सारे क्वेश्चंस आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट लगते हैं, वो सारे के सारे पाए जाएंगे। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।